पिछले 24 घंटे में नोएडा की कई पॉश सोसाइटीज़ में नोएडा अथॉरिटी की तरफ से एक नोटिस चस्पा किया गया है। इस नोटिस में कहा गया है कि उन सोसाइटीज़ के जो बिल्डर्स हैं उन्होंने नोएडा अथॉरिटी को उनकी बकाया रकम जो है वो अभी तक उसका भुगतान नहीं किया गया है, जिसके बाद नोएडा अथॉरिटी जो है वो कभी भी इन बिल्डर्स के ऊपर जो है वो कार्यवाही कर सकती है। इस नोटिस के बाद जो सबसे ज़्यादा तनाव में है वो है नोएडा के की उन सोसाइटियों के जो के में जिनकी रिहाइश है, वहाँ के निवासी इस वक्त जो है वो बेहद जो है वो कहीं ना कहीं कमोबेश कश्मकश की स्थिति में जो है वो दिखाई दे रहे हैं कि आखिर इन्होंने जो अपनी जमा पूंजी लगा करके जो अपना मकान, अपना अपार्टमेंट जो है वो ख़रीदा था, अब उस अपार्टमेंट का क्या होगा, क्या उस पर भी किसी तरीके की कोई कार्यवाही जो है वो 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 हो सकती है इस नोटिस के आने के बाद। हमारे साथ ऐसे ही जो है वो सेक्टर पचहत्तर की एक सोसाइटी के कुछ निवासी हैं हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। सर, अपना नाम बताइए और ये नोटिस कब चिपकाया गया और इसका मतलब आपने क्या समझा है?
अ, मेरा नाम बी एस लवानी है, मैं इस सोसाइटी का प्रेसिडेंट हूँ और ये नोटिस नोएडा अथॉरिटी ने कल चिपकाया था। तो ये अ, उसके एक सौ ग्यारह करोड़ रुपए बैलेंस है ये बिल्डर की तरफ जो है, ये इस वजह से चिपकाया गया है। बिल्डर ने जो है सिर्फ टेन परसेंट पेमेंट करके ये प्लॉट अलॉट करवाया। उसके बाद हम लोगों से हंड्रेड परसेंट ले लिया सारे बायर से, लेकिन अथॉरिटी को इसने कुछ भी नहीं दिया है। तो अथॉरिटी की पेमेंट तो ड्यू है और उसका इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट बढ़ रहा है। वैसे ये इनिशियली जो है छत्तीस सैंतीस करोड़ का था बैलेंस अथॉरिटी का, लेकिन इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट चढ़ता गया और ये 111 करोड़ हो गया। तो उन्होंने जो है अथॉरिटी ने काफ़ी चांस भी दिए इसको कि भाई ट्वेंटी फाइव परसेंट जमा कर दो, उसके बाद आप जो है इंस्टॉलमेंट में देते रहना, बाकी अपना प्रोजेक्ट पूरा कर लो। लेकिन इन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया। आखिर अथॉरिटी ने जो है एकदम मतलब पूरा सहयोग देते हुए इन्होंने कुछ नहीं किया, लेकिन अब वो परेशान है क्योंकि उसको पैसे वसूल करने।
आप लोगों को रेजिडेंट्स की अगर हम बात करें, जो निवासी हैं उनकी बात करें, तो आप लोगों में किस बात को लेकर के परेशानी या तनाव जो है वो किस चीज़ को लेकर?
देखिए, हम लोगों को परेशानी इस बात की है कि हम लोगों ने जो है ओनर्स ने हंड्रेड परसेंट बिल्डर को पेमेंट की हुई है, ठीक है, हमारा तो इसमें कोई कसूर नहीं है, लेकिन बिल्डर ने अगर आगे अथॉरिटी को पेमेंट नहीं की तो इसमें ओनर्स क्या करें, उनकी तो कोई गलती नहीं है। और हमको आशंका ये है कि हमारा एक तो प्रोजेक्ट पूरा नहीं कर रहा है ये, तो अगर प्रोजेक्ट पूरा नहीं होगा तो ओसी नहीं मिलेगी, ओसी नहीं मिलेगा तो हमारा रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, हम इसके ऑथेंटिक जो है मालिक नहीं कहलाएंगे। इस वजह से हमें बड़ा असंतोष है हम लोगों में कि भाई आगे इस प्रोजेक्ट का क्या होगा। दूसरा यह है कि ये बिल्डर जो है, जिन्होंने पहले जो प्रमोटर थे, उसके बाद इन्होंने डायरेक्टर वगैरह किए, उन्होंने पैसे लेके वो इधर उधर हो गए, अपना कोई ये मॉल बना रहा है, कोई कुछ बना रहा है, तो पैसे हमारे ट्रांसफ़र हुए। इसका एक फॉरेंसिक ऑडिट होना चाहिए कि एक्चुअली ये पैसे कहाँ गए।
मनी ट्रेल जो है वो कहाँ पर गया गया?
यस यस।
आपका नाम क्या है और जो नोटिस जो है जैसा कि बता रहे हैं लावण्या साहब कि कल चिपकाया गया, आप लोगों के मन में क्या शंका है?
बॉस, मेरा नाम अनिल कुमार जायसवाल है, मैं एक रिटायर्ड पर्सन हूँ और मेरा भी यहाँ फ्लैट है। ये नोटिस नो डाउट कर ही लगा है। हमारा सिर्फ इतना कंसर्न है बॉस कि इन्होंने जितना मांगा, एक कील कांटे से हम लोगों ने एक एक पैसा दे दिया। जो ओरिजिनल थी डिमांड, फॉर एग्जाम्पल ए है, बाद में उन्होंने कहा नहीं हमें बी भी चाहिए, वी हैव गिवन एवरीथिंग। पर आज की तारीख में भी ना इन्होंने काम कंप्लीट किए, तो अथॉरिटी ने ओसी नहीं दे रही, ओसी नहीं देगी तो मेरा रजिस्ट्री
तो ये जो नोटिस है नोएडा अथॉरिटी का, ये बिल्डर को है, बिल्डर से पैसे जो है वो अथॉरिटी को लेकर के आने हैं, तो ऐसे में रेसिडेंट्स जो हैं, रेसिडेंट्स के मन में क्या परेशानी है? आप लोगों ने अपना पैसा हंड्रेड परसेंट पैसा लेकर के फ्लैट आप लोगों को मिल गया, तो बिल्डर और अथॉरिटी के बीच में जो रस्साकशी चल रही है उसमें आप लोगों को क्या नुकसान है, क्या शंका है?
हमें नुकसान, हमें नुकसान ही है ना बॉस। एक तो हमारी रजिस्ट्री नहीं है, आज के तारीख में हमारा कोई मालिकाना हक नहीं है। हम सेल करने जाए साला सेल भी नहीं होगा, छोटी सी बात है। वैसे तो सेल का सवाल नहीं पैदा होता, अपना पैसा लगाए रहने के लिए क्यों करेंगे। ये मेन दिक्कत प्रोजेक्ट की है, प्रोजेक्ट इसने अधूरा छोड़ रखा है, इसलिए काम नहीं। अब उसमें ना बिजली है, ना पानी है, ना सीवर है, ये सारी प्रॉब्लम जो बेसिक एलिमेंट्रीज है हम झेल रहे हैं। बिल्डिंग बाहर से डैमेज हो रही है, अंदर से डैमेज हो रही है, कोई देखने वाला नहीं है। आज की तारीख में इतना कंफ्यूज कर दिया गया है कि साहब नहीं, पहले के ये मालिक तो नहीं, अभी नहीं है, अब तो ये है मालिक। कोई शेयर होल्डर्स की बात करते हैं, शेयर होल्डर को क्या पकड़े, ये प्रॉब्लम।
ठीक है, ठीक है सर, आप बताइए आपका नाम क्या है और ये जो 24 घंटे पहले ये जो नोटिस लगाया गया था बिल्डर और नोएडा अथॉरिटी के बीच में जो है कहीं ना कहीं आम आदमी जो है वो पिस रहा है,
बिल्कुल सही बात करें। मेरा नाम कुलदीप कुमार कौशिक है, मैं यहाँ का रेजिडेंट हूँ। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, हम सब यहाँ पर सीनियर सिटीजन्स हैं, सब रिटायर्ड आदमी है, अपने जितने भी हार्ड लाइफ हमने कमाया है सब अब इसको बिल्डर को दे दिया है। इवन मैंने तो साढ़े दस परसेंट पे बैंक से उठाया है, मैंने साढ़े दस परसेंट इंटरेस्ट पे लो, लोन उठाया है और मैंने बीस लाख लोन लिया था, मैंने उसका सेवेंटी टू लाख रुपए चुकाया है। और क्योंकि रजिस्टर नहीं कर पाया तो मुझे सारा पेमेंट वहाँ सरेंडर करना पड़ा। तो मुझे तो ये पैंतीस लाख का मकान
क्या पैसा डूबना, जो पैसा लगाया है वो डूबने का भी डर है?
नहीं डूबेगा कल को, अगर जो रिएक्शन नहीं, नहीं पेमेंट देता कल को हमारे पास फ्लैट भी सीट अटैच हो सकते हैं।
ये भी डर है कि आपको आपके फ्लैट अटैच,
क्यों नहीं होंगे? अगर इसके पास अनसोल्ड फ्लैट ये नहीं दिखाता, कोई प्रॉपर्टी नहीं दिखाता, तो फिर कहाँ पर आएगी बात? इसने सारा इलीगल मार्केट बनाया है, कम्युनिटी सेंटर की हमारी जगह है उसकी जगह मार्केट बनाया है। और जब रेरा ने उसके पे ऑर्डर पास किया, अथॉरिटी को पास ऑन किया, अथॉरिटी ने एक्शन लिया, कुछ दुकानें गिरी हैं, लेकिन जो हमारा कम्युनिटी सेंटर वाला पोजीशन है वो फिर भी इसने होल्ड कर लिया।
कई सारे प्रोजेक्ट जो हैं वो अधूरे हैं, लेकिन ये जो आप बात कह रहे हैं कि आपको ये भी डर सता रहा है कि आपके फ्लैट्स जो है, जो कि आप हार्ड अर्न मनी है, वो भी अटैच हो सकते।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं हो सकता? आज की डेट में बिल्डर है ही नहीं। हम किसी को अप्रोच करना चाहें तो कल सपोज यहाँ का ओरिजिनल मनोज राय है, हमने उसको अप्रोच किया, इन्होंने अप्रोच किया हमारे प्रेसिडेंट साहब, मैं तो यहाँ 2017 से यहाँ से बाहर हो गया।
मनोज राय यहाँ से बाहर हो गया, संजीव शर्मा यहाँ से बाहर हो गया, और जो तीसरा दो चार और हैं वो सब बाहर हो गए। यहाँ पर आज की डेट में कोई बिल्डर नहीं है।
सब अपनी ज़िम्मेदारी। ठीक है सर, आप अपना आप अपना नाम बताइए, क्या आपको भी ये डर है कि कहीं आपका फ्लैट जो हार्ड एंड मनी से लिया था क्या वो भी अटैच हो सकता है, वो आपसे छूट सकता है?
देखिए, मैं तो रिटायर्ड आरबीआई से रिटायर्ड हूँ, यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट हूँ इस आरडब्ल्यूए का। हम यहाँ साढ़े चार सौ परिवार रह रहे हैं, सबका हार्ड एंड मनी है, हमने नौकरी करा करा इसमें पैसे दिए। अब जो कंडीशन है यहाँ पे, हमारी क्या गलती, जब हमने पूरा पेमेंट कर चुके हैं, नोएडा अथॉरिटी को पता है, in the basis of fit fit out position possession, अब कुछ था नहीं तो यहाँ फिट आउट पोजीशन पे हमने यहाँ पे रहने लगे। आज अचानक ये जो नोटिस लगने के बाद हमारे को ऐसा लग रहा है कि हो सकता है शायद हमारे पे दूसरा अटैक हमारे पे है कि भाई हम लोग इलीगली रह रहे हैं। तो एक बड़ी अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है। हम लोग सारे वरीड है कि हम क्या करें। और दूसरी बात ये है ना, यहाँ पानी प्रॉपर है, बोरवेल का पानी हम यूज़ कर रहे हैं, ग्राउंड वाटर, और वो ग्राउंड वाटर इतना हॉरिबल है। उसके बाद हमारे पास सीवर कनेक्शन नहीं है। सीवर कनेक्शन में हम लोग पूरा अपना सीवर का जो मल मूत्र है सब हम नाले में फेंक रहे हैं।
मतलब सुविधाएँ भी नहीं है ऐसे में।
सुविधाएं भी नहीं है,
जी, एक एक सवाल पे मैं इलेबोरेट करना चाहूँगा आपको कि आप जो बात कह रहे हैं कि आपने हंड्रेड परसेंट अपना भुगतान कर दिया, बड़ी मेहनत से कमाए हुए पैसे थे, एक पूरी हंसती खेलती फैमिली है आपके पीछे, अगर क्या आपको भी ये डर लग रहा है कि कहीं बिल्डर और अथॉरिटी के बीच की इस लड़ाई में कहीं आपके फ्लैट पर आँच ना आए?
पूरी परिवार यहाँ रह रही है। नेचुरली हमें सबसे बड़ा डर तो उसी चीज़ का है कि कल को मेरे को कह कह, कह दिया जाएगा तुम इलीगली रह रहे हो, और मेरे को यदि वैकेट करना पड़ जाए मकान, मैं पूरे परिवार के साथ रह रहा हूँ, उसको लेके मैं कहाँ जाऊँगा बताइए। मेरी तो ये स्तर, मेरी भी उम्र हो चुकी है इस समय, मैं कहाँ दर दर भटकूंगा, मेरे पास इतना पैसा तो है नहीं मैं दूसरा फ्लैट खरीद सकता हूँ, मैं कहाँ जाऊँगा। और नोएडा अथॉरिटी को मेरे से, मैं नोएडा अथॉरिटी को मैं एक ही चीज़ बोल रहा हूँ, 111 करोड़ इतने साल लग गए आपको, हमारे पोजीशन 2010 से लेके और 24 तक, आज चौबीस, आज 14 साल हो गए, नोएडा अथॉरिटी क्या सो रही थी? नोएडा अथॉरिटी को पता नहीं था कि मतलब ये मनोज राय ने आपको इतने करोड़ रुपए देने बाकी है, और वो इतना मल्टीप्लाई हो गया। आज एक करोड़ मुझे देना पड़ जाए ना किसी बैंक को, मेरे घर में कुड़की लगा देगा।
ठीक है, शुक्रिया बात करने की। मैम आप आप बताइए, आपका क्या नाम है, आप आपकी क्या परेशानी है?
प्रोमिला बिष्टू में। और इन्होंने जो ये लगाया है, ये बाहर नोटिस लगाया है, वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि एक्चुअल में जो ज़िम्मेदारी है वो बिल्डर की है। तो अथॉरिटी को बिल्डर
अथॉरिटी यही कह रही है कि हमने तो बिल्डर के खिलाफ लगाया, लेकिन क्या आप लोगों को, निवासियों को भी ये डर सता रहा है कि कहीं उनका फ्लैट जो है वो उनके हाथ से ना छूट जाए?
नहीं नहीं, लेकिन डर तो सता रहा है, क्योंकि इनका कुछ नहीं पता इनकी मिली भगत में क्या हो जाए। लेकिन हमें ये भी कॉन्फिडेंस है कि हमने पूरा पैसा दिया है तो ये हमें कैसे निकाल सकते हैं।
ये हमें नहीं निकाल सकते। हालांकि यहाँ पर बेसिक फैसिलिटीज़ कुछ नहीं है, कोई बेसिक फैसिलिटी नहीं है, आधा अधूरा प्रोजेक्ट छोड़ के ही वो चला गया है और लोगों को भ्रम में रखने के लिए कहता है अब मैं यहाँ से चला गया हूँ।
2010 में आप ये सोसाइटी का पोजीशन हुआ था, 14 साल हो गए,
पोजीशन 2010 में नहीं हुआ था, 2000 में एक्चुअल एक्चुअल में बनी थी सोसाइटी, उसके बाद 15 से पोजीशन मिले हैं कुछ लोगों।
9 साल के करीब अगर पोजीशन लिए हो गया, तो अब तक ये जहन में नहीं आ रहा है कि नोएडा अथॉरिटी इससे पहले क्यों नहीं एक्शन में आई, तो फिर शायद और कुछ जो है वो
उनको नोएडा अथॉरिटी को अप्रोच भी करते रहे हैं, लेकिन वो कोई एक्शन नहीं लेते। और जब उनके ऊपर बात आ जाती है, अभी भी 25% जमा करने के लिए बोला है नोएडा अथॉरिटी ने, इनको बोला है बिल्डर को कि आप 25% जमा करके इस उसमें आ जाओ जो स्कीम दे रही है वो।
अच्छा ठीक है, आपका नाम क्या है सर, और क्या आप लोग आ, आपको भी डर ये सता रहा है कि इस जो नोटिस चिपका हुआ है आपके सोसाइटी के बाहर, इसका असर कहीं आपके फ्लैट के ऊपर ना हो?
नहीं, एक्चुअल में ये है ना, बिल्डर बहुत शक्तिशाली है, उसके पच्चीस हज़ार करोड़ की ये स्कीम चल रही है स्पेक्ट्रम मॉल। इतना शक्तिशाली बिल्डर थे, हम लोग बहुत मामूली रिटायर्ड आदमी यहाँ पे क्या लड़ पाएंगे उससे, वो अड़ंगा डाल देता है। वो
तो क्या अपने फ्लैट के ऊपर भी खतरा महसूस हो रहा है?
बिल्कुल ख़त्म महसूस हो रहा है। यूनियन बैंक से भी जब लड़ाई हुई थी तब वो उन्होंने आके फ्लैट सील कर दिया था हम लोगों का, आठ सात आठ फ्लैट। और इस बार भी जब कार्रवाई हो रही तो हम लोगों के उसके मॉल पे लगाना चाहिए, ले जाके वहाँ से वसूली करनी चाहिए, और वसूली करने के लिए यहाँ पे लगा दे रहे हैं और हम लोग को डरा धमका रहे हैं। और उसका नतीजा है सारे हमको डर ये कि अभी कल लगी ये नोटिस, आज ये, ये सारे फ्लैटों की वैल्यू जो है ना दस परसेंट गिर गई है।
क्या डर है आप?
कोई लोग आ रहे थे, बाहर आ रहे थे या किराएदार आ रहे थे, सब भाग गए कि हम नोटिस लग गई। उस नोटिस का इतना बुरा निगेटिव असर पड़ा है कि इस पूरी सोसाइटी की वैल्यू एकदम नीचे आ जाएगी।
लेकिन वो अथॉरिटी का कहना है कि ये तो बिल्डर्स के लिए लगाया हुआ है, बिल्डर ने पैसा जमा नहीं किया है, हम बिल्डर को कर रहे हैं, जो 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 रिहायशी लोग हैं, जो निवासी हैं, उनके ऊपर असर नहीं पड़ेगा।
अब अगर आपके घर बाहर लगा, आपका मान लीजिए बिल्डिंग है, आपके बाहर नोटिस इस तरह की लग जाएगी तो क्या आपके मकान को कोई आएगा? सब लोग भाग खड़े होंगे। वही ये बिल्कुल मानसिक तनाव स्थिति में इतना सबका सारे रिटायर्ड लोग पूरी पूरी पूंजी लगा के अब रिटायरमेंट वाली एज हम लोग आराम से गुजारना चाह रहे थे, इसलिए फ्लैट लिए थे, और इसकी वजह से अब सारा, सारा हम लोग नींद कल रात को।
तनाव की स्थिति, मानसिक तनाव। ठीक है मैम, क्या आपका नाम है, क्या मानसिक तनाव की भी स्थिति बन रही है?
हाँ, कल रात में हम लोग बैडमिंटन खेल रहे थे शाम को, किसी ने आके बताया कि चस्पा लग गया है वहाँ पे, बस खेलना मिलना बंद, टेंशन में आए तो आ ही जाता है ना इंसान, और इस एज की हालत में थोड़ा तो टेंशन बढ़ जाता है। वैसे तो
क्या अपना घर खोने का भी डर है?
नहीं, मुझे तो नहीं है, क्योंकि जब पूरा पैसा दिया है तो ये तो पक्का है कि नियम है, कानून है देश में, ऐसे थोड़े हो जाएगा। मुझे तो बिल्कुल नहीं है।
तो नोटिस देख करके क्या जहन में?
मेरे हाँ हाँ, थोड़ा सा तो चिंता तो होती ही है। और मेन है कि यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन के नाम पे एकदम ठप है, रोज़ लाइट चली जाती, इस समय भी लाइट नहीं है।
ठीक है, सुविधा सुविधा
इसमें एक ये है कि इसमें नोटिस पे ये है कि इसके बाद ये ना प्रोजेक्ट जब उसने पैसे जमा नहीं करे तो वो काम भी नहीं करेगा, अब अधूरे अधूरे काम पूरे नहीं करेगा जब तक, हाँ अधूरे काम भी पूरे नहीं करेगा।
रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा।
इस नोटिस को अगर पढ़ा जाए तो उसमें यह है कि वो कह रहे हैं कि हम इनकी जो अनसोल्ड प्रॉपर्टी को कर लेंगे, हालांकि मुझे हमें नहीं लगता कि ज़्यादा उसकी अनसोल्ड प्रॉपर्टी बची है, कुछ है, वो बिल्कुल उस पर कोई ध्यान नहीं कर रहा और वो उसको ये लग रहा है कि अब मेरे और मेरे को छुट्टी मिल गई कि भाई मेरे को ये प्रोजेक्ट पूरा नहीं करना पड़ेगा।
ठीक है, शुक्रिया बात करने के लिए। तो देखिए ये हैं कुछ निवासी यहाँ नोएडा की एक सोसाइटी के, जिनका साफ तौर पे ये डर है कि नोएडा अथॉरिटी और बिल्डर के बीच की लड़ाई में जो इन्होंने खून पसीने की कमाई से जो अपना एक आशियाना बनाया हुआ था, अब उस आशियाने पर भी जो है वो कोई ख़तरा ना आ पाए। कैमरा पर्सन मनीष उनियाल के साथ अहमद बिलाल, ABP news, नोएडा।